दोस्तों, खास धनतेरस पर यमराज की पूजा का बड़ा महत्व है। इस दिन एक दीपक बाहर जलाने से यमराज होते हैं प्रसन्न और देते हैं लंबी उम्र का वरदान। अकाल मृत्यु का भय भी नहीं रहता। दोस्तों, दुनिया भर में धनतेरस का पर्व बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। ये कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन आता है। धनतेरस के पर्व पर केवल महालक्ष्मी गणेश, भगवान कुबेर और भगवान धनवंतरी की पूजा ही नहीं, बल्कि इस दिन यमराज की भी पूजा की जाती है। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के पर्व पर यमराज की पूजा और संध्या के समय दीपदान करने से नरक की यातनाओं और अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता। इसको लेकर एक कथा भी काफी प्रचलित है। दोस्तों, यमदीप को लेकर एक कथा है। पुराणों में धनतेरस के दिन यमराज की पूजा को लेकर एक कथा है। प्राचीन काल में हिम नामक राजा था। ज्योतिषों ने राजा के पुत्र की कुंडली देखकर बताया था कि विवाह के चौथे दिन राजकुमार की मृत्यु हो जाएगी। इससे राजा और रानी काफी दुखी रहते थे। राजकुमार जब बड़ा हुआ तो उसका विवाह हो गया। विवाह का चौथा दिन भी आ गया। सभी लोगों को राजकुमार की मृत्यु का भय था, लेकिन राजकुमार की पत्नी को उसकी कोई चिंता नहीं थी। दोस्तों, आपको बता दें, राजकुमार की पत्नी महालक्ष्मी की बहुत बड़ी भक्त थी। उस दिन राजकुमार की पत्नी ने महालक्ष्मी की पूजा की और शाम को पूरा महल दीपों से सजा दिया। इसके बाद वो महालक्ष्मी की आरती करने लगी और भजन गाने लगी। यमराज सायंकाल के समय सर्प बने और महल में घुस गए। दीपों की रोशनी से सर्प की आंखें चौंधियां गई और वो राजकुमार की पत्नी के पास पहुंच गए। दोस्तों, भजनों में खो गए यमराज। राजकुमार की पत्नी के भजनों में सर्प इस तरह मंत्रमुग्ध हो गया कि उसे पता ही नहीं चला कि कब सुबह हो गई। सुबह होने पर यमराज को खाली हाथ लौट कर जाना पड़ा, क्योंकि राजकुमार की मृत्यु का समय टल चुका था। इससे राजकुमार दीर्घायु हो गए। इस दिन से धनतेरस पर यमराज के नाम का एक दीपक जलाने की परंपरा शुरू हुई। इस दिशा में मुंह करके रखें दीपक। धनतेरस की सायंकाल में एक दीपक में सरसों का तेल डालें और रोली, खीर, मिष्ठान, फूल आदि से उन्हें याद करें। इसके बाद दीपक को घर से बाहर ले जाएं और दक्षिण दिशा में मुंह करके रख दें। इससे अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता। तो दोस्तों, धन्यवाद।